नमस्कार दोस्तों, मैं लेखराज अपने YouTube channel Lekhraj RK Ashok में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं फिर आपके साथ हूं एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। आज हम बात करेंगे उरांव, जिसे ओराव या कुरुख जनजाति के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, आजकल जनजाति समुदाय में एक बहस सी छिड़ी हुई है अपनी जनजाति को प्रथम आदिवासी जनजाति सिद्ध करने की, सबसे प्राचीन सिद्ध करने की। इस टॉपिक पर बात करना मतलब विवाद को निमंत्रण देना है। इसलिए दोस्तों, मैं बता दूं कि यह वीडियो सिर्फ जानकारी के उद्देश्य से बनाया गया है। किसी की भावनाओं को आघात पहुंचाना हमारा उद्देश्य बिल्कुल भी नहीं है। आज हम उरांव जनजाति के सामाजिक, आर्थिक और ऐतिहासिक विषय पर चर्चा करेंगे। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। उरांव जनजाति भारत की चौथी सबसे बड़ी द्रविड़ जनजाति है। उरांव जनजाति भारत के दक्षिण में कर्नाटक या कोणाड़ क्षेत्र व नर्मदा के क्षेत्र में रहती थी तथा सतलुज नदी व हड़प्पा सभ्यता में इसके उपस्थित होने के प्रमाण मिलते हैं। इतिहासकार ऐसा मानते हैं कि उरांव जनजाति का हड़प्पा के विकास में योगदान रहा है। इतिहासकार उरांव जनजाति को मूल रूप से द्रविड़ जनजाति मानते हैं। उरांव जनजाति ने समय के साथ साथ अपने निवास स्थान परिवर्तित किए हैं। वर्तमान में छत्तीसगढ़, झारखंड, छोटा नागपुर का पठार, महाराष्ट्र के क्षेत्रों में निवास करते हैं। महाराष्ट्र में धनगढ़ या धनगर्स के नाम से यह जनजाति जानी जाती है। उरांव समूह के प्रथम वैज्ञानिक अध्येता स्वर्गीय सरचंद्र राय का मत है कि बिहार में ये पहले नवादा जिले के सोन और कर्मनाशा नदियों के बीच के भागों में रहते थे। यह क्षेत्र कुरुख देश के नाम से जाना जाता था। कुरुख शब्द किसी द्रविड़ भाषा का बिगड़ा हुआ रूप है। राय का अनुमान है कि इस मूल शब्द का अर्थ है मनुष्य। उरांव लोगों का रंग श्यामला, बाल घुंघराले व औसतन पुरुषों की हाइट पाँच फीट छः इंच के आसपास होती है। उरांव जनजाति के लोग हिंदू धर्म, सरना धर्म और ईसाई धर्म को मानते हैं। ये महादेव, विष्णु, काली आदि हिंदू देवी देवताओं की पूजा करते हैं। सरना इनका पारंपरिक धर्म है जो प्रकृति पूजा पर आधारित है। इस जनजाति के कई समूह हैं जैसे विष्णु भक्तों, पचिड़ा भक्तों, कर्मु भक्तों और ताना भक्तों प्रमुख हैं, जो सरनाबाद का पालन करते हैं। यह सूर्य देवता को, जिसे बीड़ा या धमेश कहते हैं, चंद्रमा को चंद्रो और पृथ्वी को पृथ्वी आयो के नाम से पूजते हैं। धर्मेश अर्थात सूर्य इनके सर्वोच्च सर्वशक्तिमान देवता हैं। ये जीववाद में विश्वास करते हैं। ईसाई धर्म के प्रचार प्रसार के कारण इनकी संस्कृति में बहुत सारे परिवर्तन हुए हैं। इनके प्रमुख त्योहार हैं सरगुल, कर्मा, धुनबुनी, नायाखौनी, खारियानी इत्यादि। भाषा की अगर मैं बात करूं तो कुरुख, सादरी, उड़िया और हिंदी भाषा बोलते हैं। Uranv janjati के लोग अच्छी फसल के लिए सरना की पूजा करते हैं। यह पूजा ग्राम पुरोहित द्वारा की जाती है और इस पूजा में मुर्गा व बकरा की बलि दी जाती है। ये लोग भादों मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी के दिन कर्मा पूजा करते हैं, जिसमें वह कर्मा नृत्य करके करम देवता को प्रसिद्ध करते हैं। उर्मा जनजाति में लगभग अड़सठ गोत्र मिलते हैं, जो पशु पक्षी, जलचर, रेंगने वाले पशु व वनस्पति, धातु एवं स्थानों के नाम पर मिलते हैं। उर्वा जनजाति पुरुष प्रधान जनजाति है। यहाँ जब विवाह होता है तो वधु मूल्य दिया जाता है। वधु मूल्य का आशय यह है कि विवाह से पहले कन्या पक्ष को कुछ मूल्य दिया जाता है, इसी के बाद विवाह होता है। दोस्तों, Uranv janjati की ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में मुझे ज़रूर बताना, और Uranv janjati से संबंधित और कौन सी जानकारी आपको चाहिए ये भी मुझे कमेंट में बताना। और हाँ, मेरी और भी Gond janjati एवं बैगा जनजाति के ऊपर वीडियो है, अगर आपने उसे नहीं देखा तो उसे आप देख सकते हैं। इसके अलावा मैंने राजस्थान में पाई जाने वाली कुछ जनजातियों की वीडियो बनाया है, तो आप उसे भी चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए।